हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दो इंपॉर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं आज Court में क्या हुआ। इसके बाद मैं आपको एक छोटी सी खबर और बता देता हूं। अगर आप घर बैठे टीचिंग करना चाहते हैं, मींस अनअकैडमी पर ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं, तो आप पढ़ा सकते हैं। सिंपल तरीका है, आपको क्या करना है, ए फोर साइज शीट या कोई भी पेज पे आपको लिखना है, उनकी ऐप में जाके वो समझाना है, तो बड़े आराम से आप ये कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और उससे पहले आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, जैसे पैन कार्ड आपके पास हो, इसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड, ऐसी कोई आईडी आपके पास होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आपके पास हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अभी डेमो चले हुए हैं तो आप आराम से डेमो दे सकते हैं और सारी जानकारी मैं आपको दे दूंगा। तो साथियों, अभी बात करते हैं कि आज Court में क्या हुआ। जैसा कि आपको पता है, सुबह मैंने वीडियो भी डाली थी कि आज Court में हियरिंग थी। तो हियरिंग में क्या हुआ, जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत बड़ा विवाद चला हुआ है दिल्ली के अंदर। जो गेस्ट टीचर्स हैं, हालांकि कुछ ऐसे मामले भी देखे गए कि वो अभद्र भाषा का भी प्रयोग कर रहे थे, तो ये सारी चीज़ें बहुत गलत हैं। आप एक शिक्षक लेवल पे हैं और ये सारी चीज़ें आपको शोभा नहीं देती। अगर आपको साथियों ये चीज़ें सही लगती हैं जो ये कर रहे हैं तो आप ज़रूर बताएं। मुझे नहीं लगता कि ये सही है किसी भी एंगल से। अगर आप अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं शिक्षक होकर, तो मुझे बिल्कुल वो चीज़ें पसंद नहीं है। तो साथियों, अभी बात करते हैं कि Court में क्या हुआ। आज Court में जैसे तारीख थी और इसके बाद कुछ धरना प्रदर्शन भी था, लेकिन खबर ये आई कि जो Court में जज साहब थे वो आज प्रेजेंट नहीं हो पाए। इसके बाद जो नेक्स्ट हियरिंग है, नेक्स्ट हियरिंग की डेट मिल गई है। जो अगली तारीख रखी गई है 29 मार्च की वो तारीख है। और उस तारीख में क्या होता है वो सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो होंगी जेन्युइन आपको बताई जाएंगी। इसके बाद जो Selected Candidates थे वो Ashok Agarwal जी से मिले और वहाँ पर उन्होंने अपनी जो बातें रखी, तो Ashok Agarwal जी ने उन्हें आश्वासन दिया कि आपकी जो वैकेंसी है, जो आपका फाइनल सिलेक्शन है, बहुत जल्दी होने वाला है, आप घबराए नहीं। तो ये सारी चीज़ें आज हुई हैं और उम्मीद है कि सारी चीज़ें सही हों। और इसके बाद जो कैंडिडेट्स हैं कल धरना भी देने वाले हैं। हालांकि जो Mcd prt का एग्ज़ाम है काफ़ी टाइम से विवादों में रहा है और जल्द ही कुछ अच्छा सॉल्यूशन आप लोगों को देखने को मिले, उम्मीद यही है। तो साथियों, ये थी update. Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।